इसरो में कई प्रकार की बैरियर्स यानी कि विभिन्न प्रकार की भर्तियां अभी फ़िलहाल प्रेजेंट टाइम एक्टिवेट की गई हैं। इसरो मतलब भारत सरकार अंतरिक्ष विभाग होता है। इसके तहत कई प्रकार की बैरियर्स वैकेंसी पोस्ट जारी हुई है। कैसे आप इसमें आवेदन करेंगे और कौन-कौन सी पोस्ट एक्टिवेट की गई हैं, सारे इन्फॉर्मेशन डिटेल्स हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। सो ये है शॉर्ट Notification, फुल Notification अभी जारी नहीं किया गया है। फॉर्म फिल करने की जो स्टार्टिंग आपको डेट मिलेगा 19 सितंबर 2024 से ये फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट होगा। इसके लास्ट डेट 9 अक्टूबर 2024 रहेगा और इसमें जो फ़ी है वो अभी निर्धारित नहीं किया गया है। शॉर्ट Notification में जो इन्फॉर्मेशन डिटेल्स बताया गया है वो आपको यहाँ पे सारे इन्फॉर्मेशन डिटेल्स मेंशन की गई हैं। इसमें जो आपका डेट ऑफ बर्थ मांगा गया है 9 अक्टूबर 2024 से लिया जाएगा। कम से कम 18 वर्ष उम्र होनी चाहिए और 28 वर्ष कोड यहाँ पे देखिए दिया गया है। 25 से 26 जो कोड है इन सभी पोस्ट के लिए 28 वर्ष एज मांगी गई है और 30 वर्ष की जो एज मांगी गई है 4 से 9 तक के पोस्ट कोड के लिए, और अदर सभी जितने भी पोस्ट हैं जो कोड है उसमें 35 वर्ष का एज मांगा गया है। इसमें टोटल आपको 103 वैकेंसी पोस्ट मिल जाएगा। मेडिकल ऑफिसर की इसमें पोस्ट मिलेगी जो कि 1 से 2 कोड है, इसमें टोटल 2 पोस्ट मिलेगा। इसमें एमडी डिग्री की क्वालिफिकेशन मांगी गई है 60 परसेंटेज के द्वारा। कंप्लीट आप Notification में यहाँ पे चेक कर सकते हैं। एमबीबीएस की क्वालिफिकेशन इसमें मांगी गई है 60 परसेंटेज के द्वारा। सीजीपीए या सीपीआई ग्रेडिंग सिस्टम से तो 6.5 या 10 आपका पॉइंट स्केल होनी चाहिए। तो ये आप एक बार चेक कर लेंगे। इसमें जो आपका पे स्केल है लेवल 11 इसमें लागू किया गया है। और उसी प्रकार मेडिकल ऑफिसर ये कोड 3 आपको मिलेगा, इसमें टोटल एक पोस्ट मिल जाएगा। एमबीबीएस डिग्री की क्वालिफिकेशन मांगी गई है रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी के द्वारा, या आपके पास इंडस्ट्रियल 2 ईयर की एक्सपीरियंस इसमें मांगी गई है। 18 से 35 वर्ष के लोग इसमें आवेदन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसके बाद साइंटिस्ट इंजीनियर जिसमें 4 और 9 यहाँ पे पोस्ट कोड मिल जाएगा, टोटल 10 पोस्ट इसमें आपको मिलेगा। एमई या एमटेक डिग्री आपके पास रिलेटेड होनी चाहिए ट्रेड के द्वारा। और अगर आप टेक्निकल असिस्टेंट के लिए अप्लाई करेंगे ये 10 से 13 कोड है, इसमें 28 पोस्ट मिल जाएगा। इसमें डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग की क्वालिफिकेशन मांगी गई है रिलेटेड ट्रेड के द्वारा, ये क्वालिफिकेशन फर्स्ट क्लास होनी चाहिए। इसके बाद साइंटिफिक असिस्टेंट में एक पोस्ट मिलेगा, बैचलर डिग्री की क्वालिफिकेशन मांगी गई है बीएससी की रिलेटेड ट्रेड के द्वारा, आपकी क्वालिफिकेशन फर्स्ट क्लास होनी चाहिए। टेक्नीशियन बी की इसमें पोस्ट मांगी गई है जो कि ये सभी कैंडिडेट आवेदन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ये कोड है 15 से 22 और 43 पोस्ट इसमें एक्टिवेट की गई हैं। ये 10वीं के क्वालिफिकेशन के लोग फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसके साथ आईटीआई की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए रिलेटेड ट्रेड के द्वारा, यानी कि टेक्नीशियन की आपके पास ट्रेड होनी चाहिए, तो आप इसरो में इस पोस्ट के लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके बाद ड्राफ्टमैन बी के लिए भी पोस्ट एक्टिवेट किया गया है, इसमें भी 10वीं और आईटीआई की क्वालिफिकेशन मांगी गई है रिलेटेड ट्रेड के द्वारा। इसमें टोटल 13 पोस्ट मिल जाएगा, 23 से 24 इसका पोस्ट कोड है।
असिस्टेंट राज्यसभा में टोटल पाँच पोस्ट मिलेगा। ये 25 से 26 कोड है और इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया है बैचलर डिग्री की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए किसी भी सब्जेक्ट के द्वारा। टोटल आपका जो परसेंटेज है वो कम से कम 60 परसेंट होनी चाहिए आपके क्वालिफिकेशन में, तब आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। सो यही जानकारी आपको इस Notification में मिल जाएगा, जो कि ये शॉर्ट Notification है। फुल Notification जैसे ही एक्टिवेट होता है तो हम आपको बताते हैं कि कैसे आप इसमें अपना फ़ी देंगे और कैसे इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे। फिलहाल ये फॉर्म 19 तारीख से अप्लाई होगा। यहाँ नीचे आपको Notification में भी बताया गया है। सो आई होप कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। कंप्लीट Notification जैसे ही एक्टिवेट होता है हम आपको सारे इन्फॉर्मेशन डिटेल्स आपको बता देंगे। ये इसरो की ओर से फॉर्म एक्टिवेट किया गया है। आई होप कि गाइस आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा। कोई सवाल होता है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।